दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं power Of compounding को। कैसे power Of compounding बना दुनिया का आठवां अजूबा। आइंस्टीन द्वारा कहा गया है कि power Of compounding इस दुनिया का आठवां अजूबा है। आइए समझते हैं इसको एक एग्जाम्पल से। जैसे कि मैंने आपको अपनी पहली वीडियो में टीना रीना दो बहनों के बारे में बताया था, कैसे टीना ने power Of compounding का इस्तेमाल करके बीस हजार से दो करोड़ साठ लाख बनाए थे। ठीक वैसे ही आप भी बना सकते हैं। वीडियो को जाके जरूर देखें, ऊपर आई बटन पे और इस वीडियो के एंड में आपको वीडियो मिल जाएगी। तो आइए समझते हैं power Of compounding को एक बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल से। रोहन राहुल दो भाई थे, कॉलेज में साथ-साथ ग्रेजुएट होते हैं। At the time of graduation उस साल दोनों के पास बीस-बीस हजार रुपए होते हैं और दोनों जॉब भी करने लगते हैं। राहुल उन बीस हजार रुपए को अपने दोस्तों के साथ पार्टी करने में खर्च कर देता है और दूसरी तरफ रोहन उन बीस हजार रुपयों में एक हजार रुपए और मिलाकर इक्कीस हजार रुपए को बीएसई सेंसेक्स इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट कर देता है और उस इन्वेस्टमेंट को तीस साल तक ऐसे ही छोड़ देता है। फास्ट फॉरवर्ड तीस साल बाद रोहन ने अपने उन इक्कीस हजार रुपए की इन्वेस्टमेंट को पता करता है कि उसकी जमा इक्कीस हजार रुपए पर अट्ठारह परसेंट का इंटरेस्ट रेट से प्रॉफिट हुआ है और क्योंकि रोहन ने अपनी इन्वेस्टमेंट के प्रॉफिट को निकाला नहीं था तो उसके प्रॉफिट अमाउंट पे तो उसका प्रॉफिट अमाउंट वापस उसी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर दिया जाता था। यानी कि रोहन ने जो इक्कीस हजार रुपए इन्वेस्ट किए थे उस पर हर साल जो अट्ठारह परसेंट का प्रॉफिट होता था वो वापस उसी में इन्वेस्ट होने से उस इन्वेस्टमेंट पर कंपाउंडिंग का प्रॉफिट मिलने लग गया था और वो इक्कीस हजार की छोटी सी रकम तीस सालों में बढ़कर तीस लाख से भी ज्यादा की हो गई थी। जी हाँ दोस्तों, इक्कीस हजार के बदले रोहन का कुल अमाउंट तीस लाख से भी ज्यादा हो गए थे। ये अजूबा नहीं तो और क्या है। रोहन भी चाहता तो अपने भाई की तरह उन पैसों को खर्च कर सकता था, लेकिन रोहन को power Of compounding के बारे में पता था और उसने उसी का प्रैक्टिकल इस्तेमाल किया और उन इक्कीस हजार रुपए को अपने भाई की तरह टीना करके इन्वेस्ट करने का फैसला लिया और इसी वजह से आज तीस साल बाद रोहन के पास तीस लाख से भी ज्यादा रुपए थे और आज वो खूब शानदार पार्टी कर सकता था। रोहन ने यहाँ ज्यादा कुछ नहीं किया, उसने बस अपने पैसों को इन्वेस्ट किया और बाकी power Of compounding ने अपना काम किया। देखते ही देखते एक बार में खर्च कर देने वाला अमाउंट तीस लाख से भी ज्यादा का बन गया। और अगर वो इस इन्वेस्टमेंट को दस और साल के लिए छोड़ देता है, यानी चालीस सालों के लिए अठारह परसेंट एनुअल रिटर्न पे कंपाउंड होने देता है, तो वो इक्कीस हजार बन जाएंगे एक करोड़ साठ लाख। तो दोस्तों, अब आप जरूर समझ गए होंगे कि आइंस्टीन ने इसको आठवां अजूबा क्यों कहा है। Power Of compounding एक ऐसी चीज है जिसको वही इस्तेमाल कर सकता है जो इसको जानता हो, और जो नहीं जानता वो बस पैसे से पैसे को बनाने का मौका गंवा रहा है। दोस्तों, ठीक ऐसे ही हमारी डे टू डे लाइफ में हम भी power Of compounding को नहीं समझते और अपने पैसों को खर्च करते रहते हैं और पैसे से पैसे बनाने का मौका गंवाते रहते हैं। इसीलिए हमारी पैसों की दिक्कत हमेशा ही रहती है और जब समय हाथ से निकल जाता है तो हमारे पास पछताने के अलावा और कुछ नहीं होता। इसीलिए आपको और हम सभी को इस power Of compounding को अच्छे से समझना चाहिए और इसका फायदा उठाकर ऐसा इन्वेस्टमेंट करना चाहिए जिससे हमें भी power Of compounding का प्रॉफिट मिले। ठीक वैसे ही जैसे रोहन ने power Of compounding से ढेर सारा पैसा बनाया। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना ना भूलें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में इसको शेयर जरूर करिएगा, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करिएगा ताकि ऐसे ही आने वाली वीडियोस का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। धन्यवाद।